नमस्कार, मैं हूँ अर्जिता मिश्रा और स्वागत है आपका India Public-khabar की स्पेशल बुलेटिन में, जिसमें हम आपको रूबरू कराते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से विस्तार से। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज पहली बार संसद में संयुक्त सत्र को संबोधित किया और इस दौरान उन्होंने Articl 370 और तीन तलाक जैसे बड़े मुद्दों पर अपने विचार व्यक्त किए। उन्होंने धारा 370 को निरस्त करने और तीन तलाक जैसे सरकार के फैसलों की सराहना करते हुए लगातार दो बार स्थिर सरकार चुनने के लिए नागरिकों को आभार व्यक्त किया। राष्ट्रपति के तौर पर संसद में अपने पहले संबोधन में राष्ट्रपति मुर्मू ने कहा कि मेरी सरकार ने हमेशा देश हित को सर्वोपरि रखा, नीति रणनीति को पूरी तरह बदलने की इच्छा शक्ति दिखाई। उन्होंने कहा कि Surgicalstrike से लेकर आतंकवाद पर कड़ी कार्रवाई तक, एलओसी से एलएसी तक, अनुच्छेद 370 को निरस्त करने से लेकर तीन तलाक तक मेरी सरकार को एक निर्णायक सरकार के रूप में मान्यता दी गई है। उन्होंने कहा कि दुनिया में कहीं भी राजनीतिक अस्थिरता है, वो देश भारी संकट से घिरे हुए हैं, लेकिन मेरी सरकार ने राष्ट्रहित में जो फैसले लिए हैं उसके कारण भारत अन्य देशों की तुलना में बेहतर स्थिति में है।
Surgicalstrike से लेकर आतंकवाद पर कठोर प्रहार तक, एलओसी से लेकर एलएसी तक, हर दुस्साहस के कड़े जवाब तक, Articl, Articl 370 को हटाने से लेकर तीन तलाक तक, मेरी सरकार की पहचान एक निर्णायक सरकार।
वहीं संसद का बजट सत्र शुरू होने से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मीडिया को संबोधित किया। अपने संबोधन के दौरान pmmodi ने कहा कि अर्थ जगत में जिनकी मान्यता है उनकी आवाज आशा की किरण ला रही है। pmmodi ने कहा कि आज भारत की वर्तमान राष्ट्रपति संयुक्त सदन को पहली बार संबोधित करने जा रही हैं। उनका संबोधन भारत के संविधान, संसदीय प्रणाली का गौरव है और आज नारी सम्मान का भी अवसर है। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारी वित्त मंत्री भी एक महिला है, वो कल देश के सामने एक और बजट पेश करेंगी। आज की वैश्विक परिस्थितियों में भारत ही नहीं पूरी दुनिया की नजर भारत के बजट पर है।
आज एक महत्वपूर्ण अवसर है। भारत के वर्तमान राष्ट्रपति जी की आज पहली ही संयुक्त सदन को वो संबोधित करने जा रही है।
राष्ट्रपति जी का भाषण भारत के संविधान का गौरव है, भारत की संसदीय प्रणाली का गौरव है।
वहीं राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval ने अमेरिका के joint chief of staff general के अध्यक्ष Mark Milley से मुलाकात की और भारत अमेरिका द्विपक्षीय सहयोग के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की। डोभाल और मिले ने India हाउस में मुलाकात की, जो अमेरिका में भारत के राजदूत तरनजीत सिंह संधू का आधिकारिक आवास है। बता दें कि डोभाल अपने अमेरिकी समकक्ष जैक सुलिवन के साथ initiative for critical and emerging technology यानी आईईसीईटी की पहली उच्च स्तरीय बैठक के लिए एक प्रतिनिधिमंडल के साथ अमेरिका पहुँचे हैं। इसी बीच भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मंगलवार को अमेरिका के राजनीतिक मामलों की उप विदेश मंत्री विक्टोरिया नूलैंड से मुलाकात की। इस दौरान दोनों के बीच भारतीय उपमहाद्वीप और भारत प्रशांत मामलों पर चर्चा हुई। वहीं अमेरिकी विदेश विभाग ने एक आधिकारिक बयान में कहा कि अपनी भारत यात्रा के दौरान नूलैंड अमेरिका भारत वार्षिक विदेश कार्यालय परामर्श का नेतृत्व करेंगी। इसमें द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों की पूरी श्रृंखला शामिल है। इसके अलावा वो युवा तकनीकी लीडर्स के साथ भी मुलाकात करेंगी। नूलैंड 28 जनवरी से 3 फरवरी तक भारत, नेपाल, श्रीलंका और कतर की आधिकारिक यात्रा पर रहेंगी। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra की आलोचना करने वाले भाजपा नेताओं की आलोचना कर डाली। उन्होंने कहा कि Rahul Gandhi की यात्रा की आलोचना करने वाले उनसे जलते हैं, वो हमसे ईर्ष्या करते हैं, वो हमारे अच्छे कार्यों की आलोचना करेंगे। आप कन्याकुमारी से Kashmir तक पैदल चल रहे एक राजनेता की प्रशंसा करने के बजाय उन्हें कोस रहे हैं। इसका मतलब है कि आपके दुर्भाग्यपूर्ण इरादे हैं और आप किसी के लिए अच्छा नहीं चाहते हैं। वहीं Bharat Jodo Yatra पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि काफी लोग यात्रा के समापन पर पहुँचना चाहते थे, लेकिन मौसम खराब होने के चलते पहुँच नहीं पाए। Rahul को जनता का पूरा प्यार मिला है।
जिनको लेटर में लिखा था उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है। ये जो वातावरण था, जो हवा यानी मौसम था, मौसम खराब नहीं, मौसम खराब होने की वजह से बहुत से लोग पहुँच नहीं सके। बहुत से लोग एयरपोर्ट तक आके वापस चले गए और वहाँ पर कम से कम 11-12 पार्टी के लोग हाजिर थे। ये सब, ये देखो, उनको एक जलन है। वो हमेशा हम जितनी अच्छी चीज़ें करते जाएँगे वो हमेशा क्रिटिसाइज करते ही गए। अरे एक नेता जो कन्याकुमारी से Kashmir तक यशस्वी Bharat Jodo Yatra करता है, उसको बधाई देने के बजाय आप बददुआएं दे रहे हैं। इसका मतलब यही है आपकी नीयत कितनी खोटी है और आप किसी का भलाई नहीं चाहते।
Congress की Bharat Jodo Yatra का 30 जनवरी को जम्मू Kashmir के श्रीनगर में समापन हो गया। इस अवसर पर Rahul Gandhi और पार्टी की महासचिव प्रियंका Gandhi वाड्रा ने गांदरबल के तुलमुल्ला में खीर भवानी दुर्गा मंदिर का दौरा किया। अधिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया कि Rahul और प्रियंका ने कुछ कांग्रेसी नेताओं के साथ माता खीर भवानी के नाम से प्रसिद्ध रागन्या देवी के मंदिर में मत्था टेका। Andhra Pradesh की नई राजधानी Visakhapatnam होगी। मुख्यमंत्री जगन रेड्डी ने नई राजधानी के नाम की घोषणा कर दी है। Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री YS Jagan Mohan Reddy ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि राज्य की राजधानी को Visakhapatnam स्थानांतरित किया जाएगा। मुख्यमंत्री रेड्डी ने कहा कि वो अपना कार्यालय Visakhapatnam में स्थानांतरित करेंगे। 23 अप्रैल 2015 को Andhra सरकार ने अमरावती को अपनी राजधानी घोषित किया था। फिर 2020 में राज्य ने तीन राजधानी शहर बनाने की योजना बनाई, जिनमें अमरावती, Visakhapatnam और कुरनूल शामिल थे।
I am uh, to invite you to Visakhapatnam, which is going to be our capital in the days to come. I myself would also be shifting over to Visakhapatnam in the months to come as well. And uh, we are, gonna, we are organizing this global summit, investor summit in Visakhapatnam.
इसी बीच रामचरितमानस विवाद पर Uttar Pradesh के Deputy CM केशव प्रसाद मौर्य ने Akhilesh Yadav पर जमकर निशाना साधा है। मौर्य ने कहा कि यह बयान स्वामी प्रसाद मौर्य का नहीं बल्कि Akhilesh Yadav और उनके खानदान का है। ये राज्य के माहौल को जहरीला बनाने की नाकाम कोशिश है। उन्हें लगता है कि इस तरह के बयान देकर वो पिछड़ों और दलितों को जीत लेंगे, लेकिन उनका राज्य में कोई भविष्य नहीं है।
जो बयान है वो मैं बार बार कह रहा हूँ, ये स्वामी प्रसाद मौर्य का बयान नहीं है। यह बयान श्री Akhilesh Yadav जी का है, ये Samajwadi Party के कुनबे का है और Uttar Pradesh के अच्छे माहौल को कैसे विषैला बनाया जाए, इस प्रकार की असफल कोशिश है। लेकिन उनके मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे। वह सोचते हैं कि इससे वह पिछड़ों को या दलितों को अपनी ओर आकर्षित कर लेंगे, तो जिन्होंने सत्ता में रहते हुए लगातार पिछड़ों, दलितों और प्रदेश का शोषण किया, बर्बादी करने का काम किया, उनका भविष्य अब Uttar Pradesh में तो है ही नहीं। यह हम मैं स्पष्ट रूप से कह सकता हूँ और यह स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है।
मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने भोपाल में प्रेस कॉन्फ्रेंस पर Congress नेता Rahul Gandhi पर जमकर निशाना साधा। नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि Rahul Gandhi पूरी Bharat Jodo Yatra के दौरान भ्रम फैलाते रहे और आखिरी में भी उन्होंने ऐसा ही किया। तभी भी उन्होंने कहा कि उन्हें ग्रेनेड की धमकी मिली है। Kashmir में Congress के शासनकाल के दौरान कोई व्यवस्था नहीं थी, लेकिन बीजेपी के काल में Kashmir की स्थिति में बदलाव आया है। जब उनका वक्त था तब Kashmir में आग बरसती थी, अब बर्फबारी हो रही है।
देखो, पूरी रास्ता में Rahul Gandhi जी भ्रम ही फैलाते रहे और अंत भी उनने ऐसे ही किया। कहा, Kashmir में बम की धमकी दी गई थी, ग्रेनेड की धमकी दी गई थी। वो भूल गए कि ये दिल्ली में उनकी सरकार नहीं है, मोदी जी की सरकार है, अमित शाह जी की सरकार। यहाँ आग बरसती थी उनकी सरकार में, हमारे टाइम में बर्फ़ बरस रही है, शांति है वहाँ पे। तभी तो आपका और भाई बहनों का, आदरणीय का बर्फ़ से खेलते हुए का फोटो आया है।
हिमाचल के ऊँचे क्षेत्रों में भारी बर्फबारी ने लोगों की दुश्वारियाँ बढ़ा दी है। प्रदेश भर में चार सौ छिहत्तर सड़कें और छह सौ सत्तानवे बिजली के ट्रांसफार्मर्स ठप पड़े हैं। सड़कें अवरुद्ध होने से आवाजाही पर काफी असर पड़ा है। डीटीआर बंद होने से सैकड़ों परिवार अंधेरे में रहने को मजबूर हैं। वहीं बिजली के बगैर लोगों को कड़ाके की सर्दी में ज्यादा परेशानियाँ झेलनी पड़ रही हैं। ताजा हिमपात के बाद प्रदेश में तीन नेशनल हाईवे समेत चार सौ छिहत्तर सड़कें वाहनों की आवाजाही के लिए बंद है। इसी के साथ इस स्पेशल बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की अभी खबरें बाकी हैं, इसलिए सब्सक्राइब करें India Public-khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।